जो ग्राहक अपनी EMI होल्ड नहीं कराना चाहते उन्हें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, उनकी EMI जैसे कटती थी वैसे ही कटती रहेगी। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Technow India YouTube channel और मैं सुशील कुमार आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जिस दिन का हम इंतजार कर रहे थे आखिर वह दिन आ ही गया। होम लोन, पर्सनल लोन, vehicle loan, किसी भी तरीके का लोन की EMI चुका रहे लोगों के लिए RBI ने फिर राहत दी है। अब जून, जुलाई और अगस्त की EMI आप चाहें तो होल्ड करा सकते हैं। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान RBI governor Shaktikanta Das जी ने कहा कि लॉकडाउन बढ़ाने से moratorium और दूसरी राहतें तीन महीने तक और बढ़ाई जा रही हैं। अब EMI देने पर राहत 1 जून से 31 अगस्त तक के लिए बढ़ाई जा रही है। यानी अगर आप अगले तीन महीने तक अपने लोन की EMI नहीं भरते हैं तो बैंक आप पे दबाव नहीं डालेगा। दरअसल RBI को यह निर्णय इसलिए करना पड़ा कि लॉकडाउन के जरिए रहने से लोगों की आय का फ्लो फिर से सुचारू नहीं हो पाया है। लोग EMI moratorium को की मौजूदा 31 मई तक की अवधि के खत्म होने के बाद मौजूदा परिस्थितियों में अपना कर्ज चुकाने में सक्षम नहीं होंगे, इसलिए moratorium को और तीन महीने के लिए बढ़ाना पड़ा। यह कर्ज लेने वाले और बैंक दोनों के लिए इस मुश्किल वक्त में मददगार रहेगा। और दोस्तों देखिए, कौन लेता है टर्म लोन या होम लोन या जिस तरीके के लोन होते हैं। देखिए, टर्म लोन लोगों ने घर खरीदना, कार खरीदना या दूसरी ज़रूरतों को पूरा करता है। ऐसे लोग उन ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बैंकों से कर्ज लेते हैं। छोटी फर्मों को भी अपना कारोबार बढ़ाने के लिए अक्सर कर्ज की ज़रूरत पड़ती है। अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसे छोटी या लंबी अवधि के लिए कोई भी ले सकता है। और दोस्तों, आपको moratorium का क्या फ़ायदा मिलेगा? देखिए, moratorium उस अवधि को कहते हैं जिस दौरान आपको लिए गए कर्ज पर EMI का भुगतान नहीं करना पड़ता है। उस अवधि को EMI हॉलिडे के रूप में जाना जाता है। आमतौर पर ऐसे ब्रेक की पेशकश इसलिए की जाती है ताकि अस्थायी वित्तीय कठिनाइयों का सामना करने वाले व्यक्तियों को इससे जबरन उबरने में मदद मिले। देखिए, इससे पहले हम आपको बताते हैं 27 मार्च को घोषित किया था यह विकल्प। देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक RBI ने 27 मार्च को बैंकों व वित्तीय संस्थानों को 1 मार्च 2020 तक बकाया सभी टर्म लोन लेने वालों को EMI के भुगतान पर तीन महीने का moratorium उपलब्ध कराने को कहा था। इस विकल्प में ग्राहक मार्च, अप्रैल, मई और माह की EMI चाहे तो होल्ड करा सकते थे। जो ग्राहक अपनी EMI होल्ड नहीं कराना चाहते उन्हें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, उनकी EMI जैसे कटती थी वैसे ही कटती रहेगी। और दोस्तों, रिजर्व बैंक ने रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट में भी कटौती की है। जानिए आपको कैसे मिलेगा इसका फ़ायदा। इसके साथ ही अब इन तरह के सभी ऋण या को तीन महीने के लिए आगे बढ़ा दिया गया। ऋण स्थगन के तहत लोगों से कर्ज के लिए उनके खातों से EMI नहीं ली जाएगी। रिजर्व बैंक की ताज़ा घोषणा के बाद 31 अगस्त को ऋण स्थगन की अवधि खत्म होने के बाद ही EMI भुगतान फिर से शुरू हो सकता है। हाँ दोस्तों, इससे पहले किसी तरीके की किसी की भी कोई भी EMI अपने आप नहीं कटेगी, जो पे करना चाहता है उसकी ही EMI कटेगी। तो दोस्तों, आपको आज की हमारी यह वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, और अगर आपको वीडियो में कुछ समझ में ना आया हो तो आप हमें कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे आपके कमेंट का आपको जवाब दे सकें। और दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी, और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियोस को लाइक करिएगा, और अगर आप हमारे YouTube channel Technow India पे अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। जिन सब्सक्राइबर ने हमारा YouTube चैनल पहले से सब्सक्राइब कर लिया है उनको हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों, अगर आप ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखना चाहते हैं, टेक रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं, नॉलेज रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल पे बने रहिए। तो ठीक है फ्रेंड्स, अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। जय हिंद, जय भारत।